नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं The News, आपके साथ मैं सृष्टि मिश्रा। हाई कोर्ट से केजरीवाल को जमानत ना मिलना और आतिशी का अनिश्चित अनशन खत्म हो जाना और और यहां पर यह दिखाना कि हॉस्पिटलाइज हो गई हैं। अब इस पर मैं आपको बता दूं कि aam aadmi party को हाई कोर्ट का फैसला बिल्कुल गलत लग रहा है और यही कोर्ट की ये तारीफ कर रहे थे जब निचली अदालत ने कहा था कि भैया आपको हम जमानत देते हैं, तो माननीय अदालत और ऐसे शब्दों का प्रयोग किया गया था। आज प्रियंका कक्कड़ साफ कह रही हैं कि हमारे लिए जो फैसला आया है वो उससे हम असहमत हैं। और इधर आतिशी मार्लेना का जो अनशन का ड्रामा था वो लगभग खत्म होता नजर आ रहा है। पत्रकार जी बताइए, क्या लगता है इन तमाम बातों के बीच aam aadmi party एक बार फिर से घिर गई है और केजरीवाल की पिटीशन पर जो सुनवाई हुई है उस पर लगातार aam aadmi party कह रही है कि आदेश की कॉपी नहीं आई, कॉपी नहीं आई, जबकि पीएमएलए के तहत Delhi हाई कोर्ट ने कहा कि ये आपकी दोहरी मंशा को दर्शाती है। क्या कहेंगे?
दोस्तों नमस्कार, मैं अजय पत्रकार। देखिए आतिशी मार्लेना जी का मैं आपको बता रहा हूँ।
हम्म।
देखिए ओरिजिनल जो अनशन होते हैं वो अलग होते हैं। स्वाति मालीवाल जी ने 10 दिन और 13 दिन का ओरिजिनल अनशन किया था। ओरिजिनल ओरिजिनल अनशन अंबेडकर जी ने किया था।
हम्म।
मैं आपको बता रहा हूँ कि एक बार महात्मा गांधी ने भी अनशन किया था, जिनको जीवन दान अंबेडकर ने दिया था।
अच्छा।
इनको भी जीवन दान मिलने की संभावना थी, ये इसलिए कर रही थी, मगर इनको जीवन दान मतलब मुख्यमंत्री बनने का ख्वाब कतई भी पूरा नहीं होगा।
हम्म।
अगर इनके नेतृत्व में, किसी के नेतृत्व में भी आपका चुनाव लड़ा गया तो मुख्यमंत्री आपका नहीं बन सकता।
हम्म।
अब आपको बताना है, एक वेल प्लान्ड वे पे इन्होंने अनशन किया, उसके पहले अपना एक बयान भी रिकॉर्ड कराया, और सुबह क्या हुआ, ये साढ़े तीन बजे के लगभग पौने चार पे हॉस्पिटल, इसलिए चूँकि अब वो इतना बड़ा अनशन झेल नहीं सकती थी, पहले से प्लानिंग थी Sanjay Singh वगैरह।
हम्म। हम्म। हाँ।
मैं आपको बता रहा हूँ जितने अनशन देते हैं उनकी प्लानिंग होती है भाई एक निश्चित समय पे जब उनको जूस का पकड़ाया जाता है गिलास तो बड़ी तेज़ हाथ बढ़ाते हैं, ये कटु सच है। और एक तय होता है कि भैया बहुत हो गया, अब हमारा अनशन जल्दी तोड़वा दो, ये सभी उसमें होता है। इनके अनशन में चूंकि ये लोग बहुत, आप पार्टी जो है इन मामलों में कहना नहीं चाहिए, बहुत ड्रामेबाज और थिएटर के सब कलाकार हैं।
हम्म।
किस थिएटर के? पॉलिटिकल थिएटर के, और ख़ास तौर से इनका इसी तरह मनी लॉन्ड्रिंग ये सब रहा, उसके बाकायदे प्रूफ मिले।
हम्म।
ये टोटल ड्रामा था इनका, टोटल ड्रामा था, ये कटु सच है। ये कट। दूसरी बात, इनकी पतली गर्दन है, इनकी तो बहुत जल्दी झूल जाएगी, जिनकी गर्दन कम है उनका तो एक बार चलिए चलता है, ये विदाउट नेक वाली नहीं, नेक वाली लेडी। दूसरी आपको बताना है, इनका ड्रामा ये पूरा था अब आप आइए कि इनका जो वजन था 65.88 केजी। मैं आपको बता रहा हूँ, जब अनशन में बैठा जाता है, हर समझदार आदमी, इंसान अगर होगा, आदमी के चूँकि दिमाग होता है, इसलिए वो खा पी करके बैठेगा, खा पी करके। आप बहुत छोटा सा देख लीजिए, अगर खरबूजा भी आप खा लेंगे तीन चार किलो तो वजन कितना हो जाएगा, चार किलो। एक्चुअल वजन इनका 63 के लगभग है। उस समय खा पी के बैठते, हर आदमी बैठता, उसमें कोई जितने भी आंसर 60.58 केजी रहा। अब जो लास्ट वजन आया 63.6 है। इनके वजन के बारे में पता चला है, इनका जो वजन पहले था वो सिक्सटी तिरसठ किलो 800 ग्राम के लगभग था, इन्होंने पैंसठ किलो 800 ग्राम बताया। यहाँ पर भी इन्होंने एक प्रकार से गलत आंकड़ा दिया खा पी करके। अब आया वजन कितना कम हुआ है, दो दशमलव दो के जी। कोई बुरा नहीं है, आदमी खा पी करके, आपको बताना है, आदमी जब रात को खाना पानी खा लेता तो उसका वजन और सुबह बाथरूम वगैरह लेटरिन जाने के बाद का वजन देख लीजिए, अगर पानी होगा तो लगभग डेढ़ किलो का कम होता, इनका तो दो किलो दो सौ ग्राम कम हुआ। ये भी चीज़। दूसरी आपको बताना है कि इनका शुगर लेवल भी नहीं, ऑलरेडी वहाँ के लोकनायक जयप्रकाश नारायण के हॉस्पिटल के डायरेक्टर ने सब बताया है कि स्थिति बिल्कुल ठीक है, कोई भी असामान्य नहीं है, ये एक सामान्य बात है। आईवी फ्लूइड में इनको महत्वपूर्ण पैरामीटर में अभी सब कुछ ठीक है। सोडियम थोड़ा सा कम हुआ था, अगर आप नमक नहीं लेंगे तो सोडियम कम हो जाता। बॉडी में दिन भर जब आप खाना खाएंगे नमक, नमक के साथ तो आपका रहेगा, मगर आप जब सुबह उठ के देखेंगे तो आपका सोडियम कम होता है। उसके बाद जब आप खाना खा लेते हैं सोडियम, तो ये कोई बड़ी बात नहीं। अच्छा, शुगर की बात रही ब्लड की, उसकी बड नेचुरल है, कोई ऐसी डेंजरस बात नहीं थी। अब मैं आपको बता रहा हूँ, ओरिजिनल अनशन जो दिया था दस दिन और तेरह, तेरह दिन का स्वाति मालीवाल ने किया था। स्वाति मालीवाल ने इनके लिए कहा है, इन्होंने स्वाति मालीवाल ने कहा है कि अनशन जो होता है वो अनशन महात्मा गांधी ने एक पवित्र विध को सत्याग्रह कहा है, एक पवित्र विध को, और उसके लिए सत्याग्रह के लिए नाम नहीं लिया जाता है, मतलब नाम या ये अपनी पब्लिसिटी के लिए नहीं, पवित्र मन से किया जाता है। और अगर ये पवित्र मन से कहती तो बात कुछ और होती। दूसरा उन्होंने ये भी कहा ये प्रायोजित था बाकायदे, और तमाम राजनेताओं का, लोगों का ये भी कहना, तमाम राजनेताओं, तमाम दल, तमाम पूंजीपतियों का इसमें सहयोग था, जो खासतौर से BJP के अंगे।
ठीक है,
स्वाति मालीवाल ने यह भी कहा संघर्ष की राय बहुत मुश्किल होती है, जमीन पे संघर्ष करना पड़ता, ओरिजिनल अनशन की ताकत अलग होती, झूठी बात या झूठी बात का बवंडर करना, अनशन करना, ये बहुत है। दूसरी बात, जो किसी भी महिला के लिए गंदी बातें करती है, जो भी शख्स करते हैं, वो आप समझ लीजिए झूठ बोल करके वो क्रेडिट नहीं पा सकते हैं कोई भी। और वो आंसर वहीं स्वाति मालीवाल जी ने ये भी कहा है कि उनका स्वास्थ्य ठीक हो, मैं उनके स्वस्थ भविष्य की, ये आप समझ लीजिए इनकी सबसे अच्छी सहेली। अब आपको बताना, जब इन्होंने अनशन दिया था तो अगले ने कानून बनवा दिया था। किसने? स्वाति मालीवाल ने। कानून बन गया था बच्चों के लिए, उसके लिए कानून बन गया। इनके अनशन सिर्फ ड्रामेबाजी है। वो लेडी तब इनको देवी कहा था, आतिशी ने स्वयं कहा था कि साक्षात देवी, मगर क्या किसी ने स्वा-, स्वाति मालीवाल के लिए को आतिशी ने स्वयं कहा था साक्षात देवी, इनके लिए किसी ने देवी नहीं कहा। अब आपको बता दें असलियत क्या है। एक हज़ार पाँच एम जी डी पानी मिल रहा है, एक हज़ार पाँच एम जी डी पानी मिल रहा, छः सौ तेरह एम जी डी जो है वो पानी जो है वहाँ से है, अ, हरियाणा से, और बाकी पानी और स्रोतों से। आपको बताना है, बहुत बड़े लेवल का आपने किया जिस पर जांच होनी चाहिए। चार करोड़ आबादी है Delhi की, चार करोड़, ये बताते हैं साढ़े तीन करोड़। मैं आपको बता रहा हूँ लगभग आधे करोड़ से ज़्यादा बांग्लादेशी और, और आपको बतलाना है रोहिंग्या यहाँ पे आ गए, अवैध रूप से लोग बसे जब से केजरीवाल आए। इन्होंने क्या किया है, Delhi पे कई जगह पानी नीचे से निकाल लिया, निन्यानवे परसेंटेज निकाल लिया भूजल, निन्यानवे पर। इसमें मुकदमा दायर होना चाहिए आप पार्टी के खिलाफ। दूसरा क्या है, हम आपको बताना है, जो चार करोड़ आबादी है, सौ रुपया पर डे पानी का खर्च हो रहा कम से कम आपको बताना है।
हाँ।
चार सौ करोड़, चार करोड़ का आप जोड़ लीजिए कितना हो गया, चार सौ करोड़ रुपया की कमाई कौन कर रहे हैं, प-, टंकर माफिया और जो पानी स्टोर को बेच रहे हैं। दूसरी बात, इन्होंने जगह जगह पानी के पॉकेट बनाए, जो बेच रहे हैं सप्लाई कर। चार सौ करोड़ रुपए का डेली का व्यापार है, डेली व्यापार, इसमें खर्चा कुछ नहीं है। उस चार सौ करोड़ में बहुत बड़ा अमाउंट आप पार्टी के नेताओं इनके पास जाता है। दूसरी आपको बता दें, इससे बड़ी बात यह है कि एक हज़ार पाँच एम जी डी पानी Delhi पे यूज़ हो रहा है, ये झूठ बोल रहे हैं। अब इन्होंने मांगा भी ज़्यादा था पानी, हर एक आदमी ज़्यादा मांगता है, किसी भी राज्य को पूरे वर्ल्ड में जितना पानी मांगा जाता उतना नहीं मिलता, क्योंकि हर सरकार भी, हर देश भी ज़्यादा मांगता, हर प्रदेश या हर शहर ज़्यादा मांगता है, थोड़ा सा एक्सेस तो हर एक जगह कम मिलता है, दो कुछ कम मिलता है। अब आपको बताना है, जो ये कह रहे थे सौ एम जी डी का, ये भी झूठ बोल रहे हैं। हकीकत में जो पानी कम मिल रहा वो साठ सत्तर या पचास के लगभग, आज इन्होंने एक्सेप्ट किया है अस्सी नब्बे हमको वो मिल रहा है, खुद Sanjay Singh, और ये कह रहे हैं सौ एम जी डी।
ठीक है,
दूसरी आपको बात बता दें कि पानी पंजाब के पास है, अगर ये पंजाब से मांग ले, पंजाब के पास एक्सेस पानी, पंजाब हरियाणा दे दे, हरियाणा इनके 613 एमजीडी से ज़्यादा पानी दे देगा, परंतु ये नहीं करेंगे। इस पे बहुत बड़ा खेल है, मैं आपको बता रहा हूँ, इतना बड़ा खेल खेला जा रहा है ये। और ये सिर्फ आपको बताएं राजनीतिक उसके लिए, इधर आपको बता रहे हैं एलजी ने भी कहा है, एलजी ने कहा। दूसरी आपको बता दें जो सबसे बड़ी बात है कि ये धरना इनका प्रायोजित था, सब कुछ क्लियर हो गया है, सब कुछ क्लियर हो गया। और उपवास का ये और 36 आपको बताना है, ये इन्होंने कहा कि शुगर गिर गई थी, गिर गई थी, सिर्फ एक राजनीतिक स्टैंड था। आज ये भी पोल खुल गई, जो लेटी हुई थी उसकी पोल खुल गई, ये खुद चाह नहीं थी। कुल मिला के इनकी ये जो है ये कहानी ख़त्म हो गई। दूसरी आपको बताना है, इन्होंने हिंदुस्तान की पहली सरकार है जहां का सबसे अधिक जागरूक है, इन्होंने पानी को स्टोर करने के लिए कभी भी उसके लिए नहीं काम किया पूरे देश में। यहाँ Delhi की जनता ने स्वयं अपने आप किया है तमाम जगह, इन्होंने कुछ नहीं। दूसरी उन्नीस सौ चौरानवे को एक समझौता हुआ था, उससे इन राज्यों को पानी दिया।
ठीक है, हो गया, बस कीजिए।
एक सेकंड, उन्नीस सौ चौरानवे के हिसाब से 613 एम जे डी दिया, इन्होंने इसके पहले क्यों नहीं किया? जबकि अटल बिहारी वाजपेयी ने सोनिया जी से कहा था मनमोहन सिंह की गवर्नमेंट में, आडवाणी जी ने भी कहा था, लगातार मांग की थी कि Delhi के पानी के लिए यहाँ पे इन्होंने तालाब नहीं बनवाए, पानी स्टोरेज कर, अगर चाह लेते बरसात में स्टोरेज कर, अगर इनको ज़्यादा पानी दे दो तो नहीं रोक पाते, यहाँ बाढ़ आ जाती, ये गेट नहीं खोल। कुल मिलाकर के पानी के लिए सबसे ज़्यादा दोषी जो है वो इनकी सरकार है और ख़ास तौर से आतिशी और Kejriwal है।
ठीक है, तो देखिए एक तरफ Delhi में जल संकट और जल संकट पर अनशन, लेकिन आपको मैं एक और फैक्ट बता देती हूं। कल जो डॉक्टर ने चेक किया है Delhi की मंत्री को, जल मंत्री को, आतिशी मार्लेना को, क्यों आखिर केजरीवाल के जितने भी खिलाफ नेता हैं, जैसे कपिल मिश्रा हो जाए BJP के, वो कह रहे हैं कि जल मंत्री नहीं छल मंत्री हैं। आपको मैं बता देती हूँ, वो जो डॉक्टर चेक करने आए थे, तो देखिए एक रिपोर्ट में खुलासा हुआ है कि वो जो डॉक्टर है वो जनरल अमूमन जब भी aam aadmi party इस तरीके की ड्रामा करती है, अनशन का ड्रामा करती है, क्योंकि देखिए Delhi में पानी तो ये साफ है कि केजरीवाल की बंदोबस्त में जबरदस्त कमी है, और वो जो डॉक्टर है वो डॉक्टर साहब बार बार आते हैं, आतिशी के ही नहीं पूरे aam aadmi party का जब जब अनशन होता है या फिर सत्याग्रह आंदोलन होता है। और आपको मैं एक और बात बता दूं, यहाँ कहा जा रहा है कि जब आतिशी धरने से तीन तीन चार चार घंटे के लिए गायब हैं, तो क्या वो कैमरा पीछे लेकर जा रही हैं कि वो गायब कहाँ हो रही हैं? ये तमाम मुद्दों पर आप सरकार घिरी और अनशन हुआ खत्म, लेकिन उसी उलट इनके मुखिया को नहीं मिली बेल। और आ, साफ कहा गया Delhi हाईकोर्ट के द्वारा सख्त टिप्पणी, तलखियां तेवर भी दिखाए गए हैं, क्योंकि मैं आपको इसलिए बोल रही हूं बिना पढ़े आपने कैसे दे दी जमानत। और Delhi हाईकोर्ट ने कहा है साफ तौर पर यह अनुचित था। तो एक बहुत बड़ा समझ जाइए करारा तमाचा लगा है aam aadmi party के चेहरे पर, जो लगातार संविधान को कुचलने की बात BJP के खिलाफ कर रही है और यही हाईकोर्ट को और निचली अदालत में भेदभाव करती नजर आ रही है। आपकी क्या राय है जरूर कमेंट में बताइएगा। शुक्रिया।